Hello friends, Suvidha net channel में आपका एक बार नई रेसिपी के साथ फिर से स्वागत है। आज मैं एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ जो बच्चों को बहुत पसंद आएगा और सबको ही बहुत पसंद आएगा, चाहे नाश्ते में खाइए या टिफ़िन में दीजिए। ये टेस्टी नाश्ता बहुत ही अच्छा लगता है और ये आटे से बना हुआ है, बिल्कुल नुकसान नहीं करता है। तो आज मैं ये रेसिपी बनाना शुरू करती हूँ। इसके लिए हमने लिया है ये एक कटोरी आटा। ये आटे में मैंने दो बड़े चम्मच सूजी डाला है। इससे जो है ये हमारा रेसिपी जो है क्रिस्पी और क्रंची बनेगा, तो इसके लिए मैंने सूजी डाला है। और एक चम, बड़ा चम्मच इसमें घी डालेंगे और ये घी डालकर और इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे ताकि इसका स्वाद बढ़ जाए। तो ये हमने नमक डाल दिया और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि घी, नमक और ये आटा अच्छे से मिल जाए। और ये देखिए, और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसको आटा एक अच्छा सा डो तैयार करेंगे। तो ये हम मुलायम आटा गूँथ कर तैयार कर लिए हैं और इसको ढककर थोड़ी देर के लिए रख देंगे। तब तक हम एक स्टफिंग तैयार करते हैं। स्टफिंग के लिए हमने चार बड़े आलू लिए हैं, इसको उबाल कर और मैश कर लिया है, महीन मैश किया है इसको अच्छे से। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच जीरा और ये देखिए मैंने एक चम्मच जीरा डाल रहा है। आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं और अगर मसाला ज़्यादा पसंद करते हो तो थोड़ा सा मसाला ज़्यादा यूज करें। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच जीरा का प्रयोग किया है और एक चम्मच ये लाल मिर्च, कुटी हुई लाल मिर्च है। ये लाल मिर्च से एक तो देखने में रंग भी बहुत अच्छा आता है और स्वाद भी अच्छा लगता है। एक चम्मच धनिया पाउडर इसमें डाल दिया और इसको हम ये अच्छे से ये मिक्स कर लेंगे जिससे ये मसाले आलू में अच्छे से मिक्स हो जाएं। ये हमने ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसको एक किनारे रख देंगे। और अब आटा को जो मैंने रखा था वो दस मिनट बाद ये देखिए थोड़ा सूजी इसमें फूल भी गया होगा। इसको अच्छे से मसल मसल कर और अच्छे से आटा ये तैयार कर लेंगे और इसकी एक बड़ी लोई लेंगे। ये बड़ी लोई हमने बना ली है। अब हम चकले पे इसको रोटी के साइज़ में या रोटी से आप बड़ा भी बेल सकते हैं। तो ये देखिए मैंने ये बड़ी रोटी एक बेल कर ये तैयार कर ली है और इसकी मोटाई जो है थोड़ा सा रोटी से मोटा होना चाहिए। ये हमने ये देखिए ये बेल लिया है। अब हम इस पर स्टफिंग भरेंगे। ये स्टफिंग के लिए हमने आलू ये जो मसाला तैयार किया था ये लिया है और इससे हम ये इसमें थोड़ा धनिया पत्ती डाल देंगे। धनिया पत्ती बाद में हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि इसका कलर चेंज ना हो। धनिया पत्ती अगर, अगर गरम चीज़ में डाल देते हैं तो उसका कलर चेंज हो जाता है, वो अच्छा नहीं दिखता है और स्वाद भी नहीं आता है। तो ये जब ठंडा होने के बाद इसमें हम धनिया पत्ती ऐड कर दिए और इसको इस मसाले को हम इस रोटी पे ये चारों तरफ फैला लेंगे। ये देखिए ये हमने अच्छे से फैला लिया है। बराबर फैलाएंगे ताकि इसको रोल करने में आसानी हो, कहीं मोटा पतला ना हो, इसलिए इसको बराबर हम फैलाएंगे और ये एक किनारे से मोड़ते हुए और धीरे-धीरे इसको ऐसे रोल कर लेंगे। ये बहुत ही आसानी से रोल हो जाता है और थोड़ा सा किनारे की तरफ दबा लेंगे। अब हम इसको एक चाकू की सहायता से काटेंगे। ये छोटे छोटे पीसेज हमने इसको काट लिया है और ये आसानी से कट जाता है। ये नाश्ता खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और देखने में भी अच्छा लगता है। इसको जब हाथ पे ले लेकर और ऐसे चपटा कर लेंगे तो ये गोल गोल इसमें निशान आ जाएगा और बहुत ही सुंदर दिखता है इसको ऐसे बनाने पे। एक तो देखने में भी अच्छा लगता है और ये खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट होता है। एक नए तरह का ये रेसिपी है। तो इस रेसिपी को आप घर पे ज़रूर बनाइए। ऐसे हाथों से हम सभी ये चपटा कर लेंगे और गैस पर हम तवा गरम करेंगे। ये देखिए हमने ये ऐसे ही सभी बना लिया है और ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। तवा भी हमारा गरम हो गया है गैस पे। इस पे हम डालेंगे एक चम्मच घी या तेल, कोई सा भी यूज कर सकते हैं। तो ये तेल भी गरम हो गया है। अब इसमें हम एक एक ये ये टिक्की जो है हम इस पे डाल देंगे। ये आटे से बना नाश्ता है, ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी होता है। तो इस तरह से हम इस पे डाल देंगे और बच्चों को सुबह के टिफ़िन में दीजिए या शाम को नाश्ते में खाइए या सुबह के नाश्ते में खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है, चाय के साथ खाइए। ये देखिए एक तरफ सीखने के बाद हम दूसरी तरफ पलट देंगे और ये आ, बिल्कुल आ, ये देखिए लाल लाल हो गया है और बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो इस तरह से हम सारे ये आ, ये आटे का नाश्ता हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। आप चाहें तो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसे सेकने से आ, ही अच्छा आपका ये नाश्ता तैयार हो जाता है। तो ये हम और भी इसका जो बचा हुआ है ये भी हम तैयार कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से सीख रहा है और मीडियम फ्लेम पे इसको सेकेंगे ताकि अंदर से कच्चा ना रहे। तो ये देखिए एक बार में हमने इतना डाला है तवे पे और इसको दूसरी तरफ से पलट कर भी ये सेक लिया है। ये देखिए हमारा नाश्ता ये तैयार हो गया है। इसके ऊपर आप धनिया के पत्ती डालकर सर्व करिए। ये बहुत ही अच्छा दिख रहा है और इस तरह से ये बहुत क्रिस्पी भी हुआ है। तो क्योंकि हमने इसमें सूजी का प्रयोग किया है, तो अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।